दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हो मेरे पास एक है आईफोन और दूसरा है दोस्तों एंड्रॉयड फ़ोन। कैसे दोस्तों आप किसी भी एंड्रॉयड फ़ोन को आईफोन बना सकते हैं, इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताने जा रहा हूँ। सिर्फ दोस्तों आपको अपने एंड्रॉयड फ़ोन के अंदर एक ट्रिक लगाना है। एक ट्रिक लगाने के बाद आपका जो एंड्रॉयड फ़ोन है पूरा का पूरा दोस्तों एप्पल का फ़ोन बन जाएगा, यानी कि आईफोन बन जाएगा। हर कोई देख करके चौंक जाएगा, क्योंकि दोस्तों आपके इस एंड्रॉयड फ़ोन के अंदर जो सभी फीचर्स हैं पूरा का पूरा एप्लीकेशन से लेकर सेटिंग तक हर एक चीज़ दोस्तों आईफोन वाला हो जाएगा। जैसा कि आप यहाँ पर देख रहे हो ना, सेम टू सेम ऐसा हो जाएगा दोस्तों आपका एंड्रॉयड फ़ोन। कैसे दोस्तों आप करेंगे ये सब, कैसे आपका एंड्रॉयड फ़ोन आईफोन बनेगा, सब कुछ अगर आप जानना चाहते हैं तो इस वीडियो को बिना स्किप किए पूरा एंड तक देखना, कोई भी पॉइंट मिस मत करना, क्योंकि सभी पॉइंट बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ठीक है, तो चलिए मैं आपको बताता हूँ कैसे आप एक एंड्रॉयड फ़ोन को आईफोन बनाएंगे। वीडियो पसंद आएगा तो लाइक और शेयर कर देना। तो आइए दोस्तों मैं आपको बताता हूं कैसे आप किसी भी एंड्रॉयड फ़ोन को आईफोन बनाएंगे। यहां पर आप देख लीजिए, बिल्कुल ऐसा आईफोन आप अपने एंड्रॉयड फ़ोन को बना सकते हैं। ये दोस्तों दो स्टेप में होने वाला है, ठीक है। सिर्फ आपको दो स्टेप फॉलो करना है, आपका एंड्रॉयड फ़ोन आईफोन बन जाएगा। तो सबसे पहले स्टेप में आपको अपने मोबाइल फ़ोन में कोई भी एक ब्राउज़र को ओपन कर लेना है, ठीक है। ब्राउज़र ओपन करने के बाद यहाँ पर सर्च के ऊपर क्लिक कर लेना है। यहाँ पर दोस्तों iPhone 15 Pro wallpaper लिखकर सर्च कर लेना है। यहाँ पर सबसे पहले दोस्तों iPhone 15 Pro का जो वॉलपेपर है, जो भी आपको पसंद है, ठीक है, उसे आपको यहाँ से डाउनलोड कर लेना है, ठीक है। जो भी वॉलपेपर आपको पसंद आए उसे यहाँ से आपको डाउनलोड कर लेना है। डाउनलोड करने के बाद उसे दोस्तों आपको अपने होम स्क्रीन पर सेट कर लेना है। यहाँ पर मैं इसे जो है होम स्क्रीन पर सेट कर लेता हूँ, ठीक है। जैसा कि आप यहाँ पर देख लीजिए, हमने iPhone 15 Pro का जो वॉलपेपर है होम स्क्रीन पर सेट कर लिया है। इसी प्रकार से आपको सेट करना है और पहला जो स्टेप है ये आपका कंप्लीट हो जाएगा। अब दूसरे स्टेप में आपको क्या करना है, अपने फ़ोन के अंदर Google Play Store को ओपन करना है। प्ले स्टोर से दोस्तों आपको iPhone 15 नाम का यह ऐप डाउनलोड करना है। इस ऐप को दोस्तों आप देखेंगे तो चौंक जाएंगे, 100 मिलियन से ज़्यादा लोगों ने अपने फ़ोन के अंदर डाउनलोड किया है और रेटिंग भी 4.4 की है। तो मतलब कि इससे किसी भी एंड्रॉयड फ़ोन को आईफोन बनाया जा सकता है। तो ये अगर आपको प्ले स्टोर पर नहीं मिलेगा तो इसका जो लिंक है ट्राई करूंगा डिस्क्रिप्शन में आपको दे दूंगा, ठीक है। तो इसे डाउनलोड करने के बाद आपको ओपन कर लेना है। ओपन करेंगे तो यहाँ पर वॉलपेपर आ जाएगा। तो हमने वॉलपेपर दोस्तों पहले से ही सेट कर लिया है, तो यहाँ पर चेकबॉक्स पे आपको क्लिक नहीं रखना है, इसे हटा देना है। यहाँ पर I agree के ऊपर क्लिक करना है, गेट स्टार्टेड के ऊपर क्लिक कर देना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर स्टोरेज और कैमरा का आपको यहाँ पर परमिशन देके एग्री के ऊपर क्लिक करना है। यहाँ पर दोस्तों आपको अलाउ कर देना है, आप देख लीजिए, ठीक है। इसी प्रकार से आपको परमिशन देना होगा और यहाँ पर इसे आपको ऑन रखना है, एग्री के ऊपर क्लिक करना है।
उसके बाद यहाँ पर दोस्तों आपको एक परमिशन को और देना पड़ेगा, ठीक है, क्योंकि परमिशन देंगे तभी आपका एंड्रॉयड फ़ोन आईफोन बनेगा। तो यहाँ पर आपको उसी ऐप को सर्च कर लेना है कि वो ऐप कहाँ पर है जो अभी आपने प्ले स्टोर से डाउनलोड किया है। यहाँ पर आप देख लीजिए और यहाँ से इसे ऑन कर देना है। उसके बाद अगला स्टेप आ जाता है इस प्रकार से। यहाँ पर भी आपको एग्री के ऊपर क्लिक करना है और इसके ऊपर क्लिक करना है और इसे भी यहाँ से आपको अलाउ कर देना है, ठीक है। अगर ऐसा कोई नोटिफिकेशन आएगा तो don't worry दोस्तों, ये ट्रस्टेड ऐप है, 100 मिलियन से ज़्यादा लोग जो है इसे अपने फ़ोन में यूज़ करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर आपको कोई टेंशन वाली बात नहीं है। चेकबॉक्स पे क्लिक करना है और ओके के ऊपर क्लिक कर देना है। उसके बाद दोस्तों ये थोड़ा सा लोडिंग होगा और यहाँ पर दोस्तों आपको iOS का स्टाइल सेलेक्ट करना है, ठीक है। आप देखेंगे तो इसमें यार 3 बटन आ रहा है, इससे तो सबको पता चल जाएगा कि आपके पास एक एंड्रॉयड फ़ोन है, क्योंकि आईफोन में दोस्तों नीचे की तरफ कोई भी बटन नहीं होता, आप देख सकते हैं ना। तो अगर आप भी चाहते हैं यहाँ पर कोई भी बटन आए तो ये जो चेकबॉक्स दिया है इसके ऊपर क्लिक करना है। अब आप देख लीजिए तीनों बटन यहाँ से गायब हो जाएंगे, एकदम डिट्टो आईफोन जैसा आपका जो है फ़ोन दिखने वाला है, ठीक है। तो यहाँ पर अब आपको करना क्या है, गेट स्टार्टेड के ऊपर क्लिक कर देना है। उसके बाद ये थोड़ा सा लोडिंग होगा और यहाँ पर दोस्तों आपको जो है कुछ क्रिएट करने के लिए बोल रहा है, तो यहाँ पर चेकबॉक्स पे क्लिक करके एक बार क्रिएट के ऊपर क्लिक कर देना है और सेट एज अ डिफ़ॉल्ट के ऊपर क्लिक करना है, ठीक है। यहाँ पर रिमेंबर के ऊपर क्लिक करके इसे आपको सेलेक्ट कर देना है, ठीक है। यहाँ पर ये सब आपको स्किप कर लेना है फटाफट, जैसा कि आप देख लीजिए बता रहा है आपको ट्यूटोरियल टाइप का है ना। उसके बाद दोस्तों आप देखेंगे तो यहाँ पर आपका जो ये एंड्रॉयड फ़ोन है एक प्रकार से आईफोन जैसा बन चुका है। जो सभी फीचर्स हैं वो दोस्तों यहाँ पर आईफोन टाइप के हो गए हैं। आप यहाँ पर देख लीजिए नोटिफिकेशन पैनल भी एकदम मतलब कि जैसे आईफोन में होता है, आप यहाँ पर देख सकते हैं। टॉर्च का ऑप्शन दिया है, कैमरा का यहाँ पर ऑप्शन दिया हुआ है और यहाँ से 3 बटन गायब हो गया है और जैसे आईफोन में यहाँ पर एक लाइन होता है ना, वो ऐसा एकदम हो चुका है, देख रहे हो, काफ़ी कमाल का लग रहा है। और यहाँ पर ये शॉर्टकट है जो आईफोन में देखने को मिलता है, इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर अलग अलग जो फीचर्स हैं उसे आप यहाँ पर एक्सेस कर सकते हैं, जैसे नोटिफिकेशन हो गया, डिवाइस हो गया, कंट्रोल सेंटर, होम हो गया और एंड फेवरेट वगैरह। यहाँ पर काफ़ी सारी चीज़ें दी हुई है जिसे आप एक्सेस कर सकते हैं। सेटिंग यहाँ पर दिया हुआ है, ठीक है। उसके साथ साथ यहाँ पर परमिशन आपको ये सब अलाउ कर देना है। अलाउ कर देंगे तो यहाँ पर मतलब कि ये सब पूरा वेदर का जो मीन्स सारी चीज़ें जो डाटा वगैरह है ना, वो सब भी दोस्तों आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा, ठीक है। तो अभी इसे हम रहने देते हैं। जैसा कि आप यहाँ पर देख लीजिए पूरा आपको जैसे आईफोन में ना, यहाँ पर मैं आपको दिखाऊं, यहाँ पर डाटा वगैरह आता है ना, लोकेशन वगैरह, वो सब यहाँ पर आएगा। लेकिन फिलहाल मैंने इंटरनेट बंद कर रखा है तो इसलिए यहाँ पर ये अभी शो नहीं होगा। यहाँ तक कि दोस्तों जब आप अपने फ़ोन को लॉक कर देंगे तो भी दोस्तों आप यहाँ पर देख लीजिए, मतलब कि जो फीचर्स है जैसे आईफोन में आता है ना, जब हम अपने फ़ोन को लॉक कर देते हैं तो इस प्रकार से आप यहाँ पर देख लीजिए थोड़ा सा भी दोस्तों आपको यहाँ पर फ़र्क देखने को मिल रहा है, देख रहे हो रियल और एक एंड्रॉयड फ़ोन को आईफोन हमने यहाँ पर बनाया है, जो है दोस्तों वो आपके सामने ही है, ठीक है। इसे हम यहाँ से अभी जो है कट कर देते हैं। तो इसी प्रकार से दोस्तों आप अपने एंड्रॉयड फ़ोन को ना एक प्रकार से पूरा का पूरा आईफोन बना सकते हैं एंड जो सभी फीचर्स है आईफोन वाले वो दोस्तों आप अपने एंड्रॉयड फ़ोन में ही इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर आपके पास आईफोन नहीं है तो ऐसे में आप इस ट्रिक का यूज़ कर सकते हैं और अपने एंड्रॉयड फ़ोन को आईफोन बना सकते हैं। तो मुझे पर्सनली ये ट्रिक काफ़ी अच्छी लगी तो मैंने आपके साथ शेयर कर दी। अगर आपको यह वीडियो पसंद आया तो इस वीडियो को लाइक और शेयर करना, साथ ही साथ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। Thank you दोस्तों, bye bye and take care.